एक बिजली कर्मचारी पर आधा दर्जन से अधिक बदमाश शिवकों ने हमला कर दिया वही लाठी डंडो से मार पीट कर उन्हें घायल कर दिया और घायल कर भाग निकले पुलिस ने घायल को इलाज के लिए अस्पताल में भरती किया और आरोपियों के खिलाफ मामला दर्ज कर लिया अस्पताल में पहुँचे परिवार के लोगों का आरोप था कि उनके पास में रहने वाले राम सिंग गुर्जार से बिवाच चल रहा है और उसने पिता और परिवार को जान से मारने की धमकी दी थी और उसी का बदला लेने के लिए उन्होंने हमला किया है फिलहल घटना इस्थल पर पहुची पुलिस ने हमलावरों के खिलाफ हत्या के प्रियास का मामला दर्ज कर उनकी तलाश शिरू कर दी है मेरे को सुबह फोन द्वारा सूचना मिली के आपके पिता जी को मालव स्कूल के पास चार पार आट-दस गुंड़ों ने मार दिया है वायतन दमकी दे रहते हैं हमारे बाप को पिता जी को ममी पापा को पे तिरे को जान से खतम कर देंगे तो जाधा ही बड़ा जातिकत गालियां भी देते हैं इस तरह से और अभी जह है कि अभी मेरा आया यहाँ पर तो अभी पुलिस द्वारा भी सूचना कर दी हमने तो प अपनी डूटी के लिए जा रहे थे बच्चे को छोड़कर जैसे ही चर्च पर आये सीपी कालोनी रोड पर वहां पर कुछ गुंडे इनसे विवाद चला था एक राम सींग हैं उनसे गुरजर हैं उनसे विवाद चला इनका उन्हीं ने पांच-छे लोगों को एकटा करके मोटर साइकल से रोक कर पटग लिया और जान से मारने की नियत से इनकी मार पीट किये और मुल्यों मोगी तलास की जा रही हैं अभी फिलार रामनेरे विरला स्पतालम भरती होकर इलाज ले रहे हैं